नमस्कार, मेरे चैनल सब कुछ पे आप सभी का स्वागत है। आज हम एनरोबिक सिस्टम के द्वारा जो लिक्विड निकाला जा रहा है उस लिक्विड का यूज़ करके अनार की यहाँ पे खेती की जा रही है और अनार कितने और कैसे लगे ये मैं आप लोगों को इस फार्म की विज़िट करके बता रही हूँ। आप फ्रंट कैमरा करके मैं दिखा रही हूँ कि इस सिस्टम से जो लिक्विड निकल रहा है उस लिक्विड से इस अनार के पौधों पर लगभग ये पौधे पाँच से छः साल के पौधे हैं, उस पर एक अनार पर कितने पौधे पर एक कितने पीस लगे हुए ये मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। आप फ्रंट कैमरा करके मैं दिखा रही हूँ। ये अपना लिक्विड फॉर्म में रेडी होकर निकल रहा है। आ, उस तरफ से सब स्लरी बना के डाला हुआ था, इस तरफ से ये आप देख सकते हैं बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में आ, निकल कर आ रहा है। ये स्प्रे भी कर सकते हैं वैसा हो रहा है, और ये ड्रिप इरिगेशन के द्वारा भी दे सकते हैं वैसा यहाँ पे लिक्विड निकल रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ से आउटपुट में से यहाँ से लिक्विड निकाला जा रहा है। अभी ही अगले वीडियो में हमने आगे देखा कि एनरोबिक सिस्टम में स्लरी में से कैसे लिक्विड बनाया जा रहा है और उस लिक्विड का यूज़ करके जो पौधे उगाए गए हैं जहाँ उपयोग किया जा रहा है वो मैं अनार के पौधे आप लोगों को दिखा रही हूँ। उसमें देखो अनार की साइन भी बहुत अच्छी आई हुई है, क्वालिटी भी बहुत अच्छी बनी हुई है और अनार बहुत ही ज़्यादा मात्रा में लगे हुए हो। और आप देख सकते हैं ये पौधे भी बहुत ही खिले खिले और हरे हरे हैं, उसमें अनार की मात्रा भी बहुत बढ़िया हुई है। लगभग एक पौधे में डेढ़ सौ से दो सौ जितने पीस लगे हुए हैं और सभी पीस देखिए आप, साइन बहुत अच्छी है इसमें और इसमें अभी तक कोई रोग भी लागू नहीं हुआ है। और ये आप आगे भी देखिए, आप लोगों को ये ना लगे कि जहाँ पे अनार ज़्यादा है वही दिखा रही हूँ। ये वही किसान anuppatel का ही खेत है जहाँ पे एनरोबिक सिस्टम लगी हुई है और उस सिस्टम के द्वारा अनार को जो लिक्विड दिया जा रहा है इस पे स्प्रे भी किया गया है और ड्रिप इरिगेशन के द्वारा भी दिया गया है। आप देख पा रहे हो अनार कितनी बढ़िया मात्रा में लगे हुए हैं और क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी मेंटेन हुई है। और एक अच्छी बात ये है कि अभी ये डेढ़ सौ से दो सौ पीस लगने के बाद भी अभी भी फ्लावरिंग रुका नहीं है। अभी भी ये आप देख पा रहे हैं अभी बहुत ही अच्छा फ्लावरिंग भी स्टार्ट ही है अभी। इसकी वजह से अभी ये पीस की संख्या अभी ज़्यादा होगी क्योंकि फ्लावरिंग स्टेज रुका नहीं है।
सो anaerobic सिस्टम में बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिला है इस किसान को, जिस किसान से मैंने आप लोगों को अभी अभी मिलवाया। मैंने बोला था आप लोगों को कि मैं उस फार्म की विज़िट भी ज़रूर करवाऊंगी, इसलिए मैं आप लोगों को ये अनार के फार्म की विज़िट के लिए लेकर आई हूँ। बहुत ही बढ़िया अनार लगे हुए हैं। दोस्तों, ये anaerobic सिस्टम सच में आ, किसान के लिए वरदान साबित हुआ है, क्योंकि आ, किसान गाय आधारित खेती करना चाहता है, लेकिन अलग अलग रूप में सब कुछ डालने में उसे वक्त भी ज़्यादा जाता है, इसीलिए ये लिक्विड फॉर्म में तैयार हो जाता है। इस वजह से वो ड्रिप इरिगेशन के द्वारा या पंप से छंट स्प्रे भी कर पा रहा है, इसीलिए बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिला है। आप देख पा रहे हैं अनार बहुत ही बढ़िया लगे हुए हैं इधर। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो और आपको माहिती अच्छी मिली हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये सिस्टम का सिस्टम पहुंच सके, ताकि सब किसान ज़्यादा खर्च से बच सके, कम खर्च की दवाइयों से ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन पा सके। Thank you thank you so much.